इस किताब में रायन हॉलिडे हमारे एगो यानि अहेंकार के बारे में मताते हैं कि कैसे हमारा एगो हमारे सक्सेस पर यानि सफलता पर असर डालता है हमारे जिवन में घटने वाली हर घटना का मतलब निकालते वक्त जादा तर हम उसे अपने हैंकार याणि एगो के जरीए ही निकालते हैं और दिरे-दिरे हमारा एगो मजबूत, यानि स्ट्रोंग होता जाता है हमें पता ही नहीं चलता कि कब हम पर या हमारे मन पर हमारा एगो पुरी तरह चागया है जब भी हम गोई गोल सेट करते हैं तो हम उस दिशा में एक नई शुरुवात करते हैं ये ग्रेट जर्मी की शुरुवात होती है लेकिन जादा तर हम मेंसे कई लोग वहां तक पहुची नहीं पाते हैं इसके लिए जादा तर हमारा इगो यानी एहिंकार ही कारण होता है हमारे इगो के कारण हम कई सारी मन गढ़न कहानियां बिलिफ्स बना लेते हैं जिने हम बड़ी बड़ी बाते कह सकते हैं और वहां कुछ भी काम की नहीं होती